हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with Sujeet में। तो दोस्तों आज हम लोग देखेंगे जो physics का एग्जाम हुआ है, यानी कि आज उनका हम लोग 100% answer ki एकदम सही टू सही, तो 1 से 70 तक के आप अपना मिला सकते हैं और लास्ट में कमेंट जरूर कीजिएगा कि आपका 70 में कितना प्रश्न सही था। तो चलिए वीडियो को यहीं से स्टार्ट करते हैं और देखते हैं प्रश्नों को। तो देखिए हमारे पास आया था ये कि वोल्टामीटर मापता है, तो यह विभवांतर को मापता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिल्कुल लास्ट तक बने रहिएगा, ए टू जेड आपको सही आंसर बताया जाएगा। अगर को-, कोई भी क्वेश्चन में अगर गलती होता है तो आप कमेंट जरूर बताइएगा कि कम-, किस क्वेश्चन में गलती है, तो उसको हम लोग सही बताएंगे कमेंट के माध्यम से। तो one by four epsilon naught का मान कितना होता है, तो नौ दशमलव दस के पावर नौ newton metre square coulomb inverse two, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाए। इंग्लिश के लिए इसका भी ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न के निम्नलिखित में कौन सा सही संबंध है, तो वेक्टर ई बराबर होता है वेक्टर एफ अपॉन क्यू, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका भी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है इसका ये हो जाएगा विद्युत विभव बराबर होता है, तो वह ओमेगा अपॉन क्यू के बराबर होता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिल्कुल लास्ट तक बने रहिएगा तो आपको ए टू जेड बुझाएगा कि विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का एस आई मात्रक क्या होता है, तो कूलम मीटर होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि ए एक फैराडे मात्रक होता है, तो यह जो मात्रक होता है, होता है एक कूलम वोल्ट इनवर्स, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न कि आवेशी चालक की स्थिति जो ऊर्जा क्या है, काइनेटिक एनर्जी पूछा है, तो kinetic one by two C V square होता है। अगर आप इस चैनल से नए जुड़े हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और सबसे पहले आप इस माध्यम से इसका answer ki देख सकते हैं। किसी माध्यम की अपेक्षित परावैद्युतांक ई आर होती है, तो यह ई अपॉन ई नॉट होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि एक बिंदु आवेश क्यू से आर दूरी पर विद्युत विभव का मान क्या होता है, तो इसका मान होता है one by four epsilon naught Q into R upon R, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिल्कुल सही एवं सटीक बताया जा रहा है इसका भी, यानी कि the value of electric potential distance R from a point charge is Q is, यानी कि इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। इंग्लिश वाले भी देख सकते हैं, अपना मिला सकते हैं। बिल्कुल आपको सही बताया जाएगा कि आवेश का पृष्ठीय घनत्व बराबर होता है, तो कुल आवेश अपॉन क्षेत्रफल होता है। सभी क्वेश्चन हम जो दिए थे लास्ट वीडियो उसी में से क्वेश्चन कितना पूछा है। पानी का परावैद्युतांक स्थिरांक क्या होता है, तो 80 होता है। आर त्रिज्या के पृथ्वी की विद्युत धारिता क्या होती है, तो four pi epsilon naught R होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिल्कुल ही सही अपना मिलाते चलिएगा। प्रश्न की एक एम्पियर बराबर होता है, तो यह एक कूलम अपॉन एक सेकेंड के बराबर होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि विद्युत वाहक बल की इकाई क्या होती है, तो इसका वोल्ट होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है कि पदार्थ की प्रतिरोधकता के लिए निम्नलिखित में कौन सही है, तो रो बराबर होता है आर ए अपॉन एल, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है विभव प्रवणता मात्रक होता है तो D V upon D X के, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि विद्युत फ्लक्स का एस आई मात्रक क्या होता है? तो एम्पियर मीटर होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, इसमें थोड़ा सा गलत हो सकता है लेकिन वोल्ट मीटर आप लोग देख लीजिएगा, बी होगा कि सी, लेकिन हमको लग रहा है कि बी होगा, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि संबंध क्यू बराबर एन ई में निम्नलिखित में एन का मान संभव हो सकता है, तो चार दशमलव दो, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उन्नीसवां प्रश्न की एक समांतर पट्टिका संधारित्र की धारिता के लिए निम्नलिखित में कौन सा सही है? तो यह epsilon naught A into D upon D होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न, विद्युत परिपथ की शक्ति क्या होती है? तो पी बराबर होती है वी स्क्वायर अपन आर, यानी कि ऑप्शन नंबर ए सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की पर धारित्य प्रतिघात का होता है तो वह वन अपन ओमेगा सी होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिल्कुल ही आपको सही बताया जा रहा है, बिल्कुल ही सही है सटीक। नेक्स्ट प्रश्न की इतना दिया है, यानी कि एक्स ए एक जेड है का ए अल्फा छह नियतांक निम्नलिखित में कौन निरूपित करता है? तो ऑप्शन नंबर ए निरूपित करेगा, यानी कि ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। मिलाते चलिएगा आपका आपका कितना सही है, लास्ट में कमेंट जरूर कीजिएगा। निम्नलिखित में कौन मौलिक कण है? तो अल्फा कण के रूप में होता है मौलिक कण। और यहाँ पे टीवी प्रसारण के लिए, तो टीवी प्रसारण के लिए आवृत्ति प्रयास होता है तीस से तीस सौ मेगा हर्ट्ज, यानी कि तीन सौ मेगा हर्ट्ज टीवी के प्रसारण होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, क्षीणता को मापने के लिए निम्नलिखित में कौन सा मात्रक सही है? तो डेसिबल होता है। प्रश्न कि पी प्रकार का अर्धचालक होता है तो अनावेशिक होता है जो जिस पर आवेश रहित यानी कि आवेश नहीं रहता है। नेक्स्ट प्रश्न है, हाइड्रोजन परमाणु में इलेक्ट्रॉनों की न्यूनतम कक्षीय कोणीय संवेग क्या होता है? तो कोणीय संवेग होता है एच अपन टू पाई के बराबर, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रश्न है कि दाता अपद्रव्य परमाणु की संयोजकता कितनी होती है? तो इसमें पाँच होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अपना मिला लीजिएगा कि आपका कितना सही है। टी समय तक धारा आई के प्रवाह के कारण आर प्रतिरोध चालक में उत्पन्न ऊष्मा क्या होता है? तो आई स्क्वायर आर टी होता है। ऊष्मा के लिए व्यंजक ये ये भी हम बताए थे आपको, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है कि पाँच टेस्ला का चुंबकीय क्षेत्र बराबर होता है, तो पाँच गुने वेबर अपॉन मीटर स्क्वायर के बराबर होता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रश्न की प्रतिवर्ती धारा का आर एम एस का मान I R M S और प्रतिवर्ती धारा का मान शिखर मान आई नॉट के बीच संबंध क्या होता है? तो ये ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मिलाते चलिएगा आपका, और चैनल पर नए जुड़े हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। कोणीय आवृत्ति ओमेगा वाले प्रतिवर्ती धारा में परिपथ में एल प्रेरकत्व वाले प्रेरक द्वारा उत्पन्न प्रेरित प्रतिघात कितना होता है? तो यह ओमेगा एल होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न कि शक्ति गुणांक के लिए निम्नलिखित में कौन सा संबंध सही है? तो शक्ति गुणांक बराबर होता है यथार्थ मध्य शक्ति अपन आभासी मध्य शक्ति, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रश्न है कि कार्बन प्रतिरोध के हरे रंग का कोड क्या होता है? तो हरे के लिए कोड पाँच होता है। अगर पूछता है कि लाल के लिए तो लाल के लिए दो होता है, यानी कि इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट प्रश्न है कि चुंबकीय क्षेत्र वेक्टर बी में वेक्टर भी से गतिशील आवेश क्यू पर लगने वाला बल का व्यंजक क्या होता है? तो यह होता है वेक्टर एफ है, यानी कि ये बल है Q into V vector V cross vector B, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है छत्तीस नंबर प्रश्न की ट्रांसफार्मर के लिए निम्नलिखित में कौन सा सही है? तो यह एसी वोल्टता को बढ़ाता या घटाता है, जो कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है चुंबकीय द्विध्रुव प्राबल्य का एसआई मात्रा क्या होता है? तो एम्पियर मीटर होता है। ये भी क्वेश्चन बहुत ही बार आपको सेशन में बता चुके हैं। नेक्स्ट प्रश्न है पृथ्वी के चुंबकीय द्विध्रुव पर नमन कोण का मान 90 डिग्री होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिल्कुल मिलाते चलिएगा। यहाँ पे प्रश्न है कि निर्वात के लिए तो चुंबकीय प्रत निर्वात के लिए अनंत होती है, ये प्रश्न आप लोग देख लीजिएगा, लेकिन इसका right answer option number B होगा, जो भी आप मारे होंगे इसका बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है चुंबकशीलता म्यू के लिए निम्नलिखित में कौन सा संबंध सही है? तो म्यू बराबर होता है बी अपन एच, जो कि ऑप्शन नंबर बी में इसका राइट आंसर है। प्रश्न है कि चुंबकीय यमयोत्तर पार्थिव चुंबकीय क्षेत्र बी नमन कोण डेल्टा वेक्टर बी का क्षैतिज घटक बी एच और वेक्टर बी का उदर उदग्र घटक बी भी हो तो निम्नलिखित में कौन सही है? तो बी एच बराबर होता है बी कॉस डेल्टा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रश्न के विद्युत चुंबकीय तरंग के संचरण की दिशा क्या होती है? तो vector E cross vector B के समानांतर होती है, यानी कि एक दूसरे के समानांतर होती है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न, प्रतिरोधों के समांतर क्रम में निम्नलिखित में कौन सी राशि समान रहती है? तो विभवांतर होती है, यानी कि वोल्ट, विभवांतर की राशि वोल्ट होती है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चौवालीस नंबर एक हेनरी बराबर होता है तो दस के पावर तीन मेगा हर्ट्ज, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, रेडियो एक्टिव तत्व के लिए निम्नलिखित में कौन सा सही है? तो टी ए बराबर होता है वन बाई लेमडा के बराबर होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सही है? तो यह बारह का होता है, जब द्विआधारी संख्या जब ज्ञात करते हैं बारह का तो यह निकल कर आता है ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट प्रश्न है, मूल गेट क्या है? तो, तो मूल गेट एंड और नॉट होता है, जो कि ऑप्शन नंबर ए में इसका राइट आंसर दिया हुआ है। निम्नलिखित में कौन आवेश रहित है? बिल्कुल बिल्कुल आपको बता चुके हैं कि आवेश रहित फोटोन कौन होता है, यानी कि फोटोन होता है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। बहुत बार आपको सेशन में बता, बताया गया है कि निम्नलिखित में कौन आवेश रहित है, तो फोटोन होता है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, कार्बन प्रतिरोधों का कलर कोड पीला का क्या होता है? तो पीला के लिए चार होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सी भौतिक राशि पुनरावृत्ति प्रकाश का व्यतिकरण होता है तो तीव्रता, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मिलाते चलिएगा कि आपका कितना सही है, लास्ट में कमेंट जरूर कीजिएगा। फोटोन का विराम द्रव्यमान कितना होता है, तो विराम द्रव्यमान शून्य होता है, फोटोन पर कोई आवेश नहीं रहता है। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रश्न है कि बोर का आवृत्ति शर्त होता है, तो बोर के लिए आवृत्ति शर्त E one minus E two upon H nu के बराबर होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सौर ऊर्जा का स्रोत क्या होता है, तो नाभिकीय संलयन, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका न्यूक्लियर फ्यूजन होता है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर प्रश्न, विद्युत का सबसे अधिक चालक होता है, यानी कि अच्छा चालक होता है तो चांदी होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, नॉर द्वारा का बूलीय व्यंजक क्या होता है, तो ए प्लस बी बार बराबर वाई होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इंग्लिश के लिए डी होगा द्विआधारी संख्या, ये द्विआधारी संख्या दशमिक one zero zero one base two की दशमिक संख्या यह होती है नौ की, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, औसत रंग यानी कि पीला रंग के अपवर्तनांक के लिए निम्नलिखित में कौन सा सही है, तो म्यू बराबर होता है mu R upon mu V upon two, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, समानांतर सतह वाली कांच की पट्टी की शक्ति क्या होती है, यानी कि पावर पूछे तो पावर इसका शून्य होती है, जीरो होती है। नेक्स्ट नंबर है, कोणीय वर्ण विक्षेपण बराबर होता है, तो mu V minus mu R upon A, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि खगोलीय दूरदर्शी के निम्नलिखित में कौन से सही है, तो एफ ओ बारह होता है एफ ई से, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि हवा में ई आर यानी कि परावैद्युतांक का मान क्या होता है, तो इसमें एक होता है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रश्न के विद्युत क्षेत्र में एक आवेशित कण पर लगने वाला बल क्या होता है, तो क्यू ई होता है, यानी कि आवेश गुने इलेक्ट्रिक जो बल होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे समतुल्य धारिता पूछा है ए और बी के बीच, तो यह जब ज्ञात करते हैं तो सी आता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि प्रकाश वर्ष भौतिक राशि का मात्रक होता है या दूरी के लिए होता है, पार्सेक भी दूरी का मात्रक होता है, सबसे बड़ा मात्रक होता है दूरी का। नेक्स्ट प्रश्न है, एक सरल सूक्ष्मदर्शी से बना हुआ प्रतिबिंब होता है, तो इसमें इसमें प्रतिबिंब काल्पनिक और सीधा होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, उत्तल लेंस द्वारा निम्नलिखित में कौन सा दृष्टि दोष होता है, तो यह दूरदृष्टि दोष के लिए होता है और निकट के लिए होता है अवतल लेंस का उपयोग। नेक्स्ट प्रश्न है कि वर्ण विक्षेपण क्षमता के लिए निम्नलिखित में कौन सा सही संबंध है, तो ओमेगा बराबर होता है mu V minus mu R upon mu Y minus one, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि निर्वात में प्रकाश का वेग सी और कांच में इतना मान दिया है, तो इसका मान क्या होता है, तो टू सी अपॉन थ्री हो जाएगा, आपसे ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न, सामान्य संयोजन के लिए खगोलीय दूरदर्शी की लंबाई क्या होती है, तो यह दोनों को जोड़ देते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, एफ ओ अपॉन एफ ई, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की एक स्वस्थ मानव यानी कि व्यक्ति के आंख की लेंस की फोकस दूरी क्या होती है, तो फोकस दूरी लगभग 25 सेंटीमीटर होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से हम लोग सत्तर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को देख चुके हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और चैनल से नए जुड़े हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास शेयर करें, यानी कि अधिक से अधिक शेयर करें ताकि अन्य छात्र भी क्वेश्चन को देखकर मिला सके कि उनका कितना सही है। और लास्ट में कमेंट जरूर कीजिएगा कि आपका सत्तर में कितना प्रश्न है, यानी कि पैंतीस में पैंतीस सही है कि नहीं, यानी कितने क्वेश्चन आपका सही है और कितने क्वेश्चन गलत हो गया था भूल से। तो thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।